पेरेंट्स का अक्सर ये कंसर्न होता है कि बच्चे का सर चपटा हो रहा है एक तरफ से, उसका सर नॉर्मल नहीं है, शेप उसका एबनॉर्मल है। तो ये जो कंडीशन होती है इसको हम बोलते हैं मेडिकल टर्म में deformational Plagiocephaly बोलते हैं, और नॉर्मल लैंग्वेज में इसको हम फ्लैट हेड या टेढ़ा सर या इस तरह से हम टर्म देते हैं। दोस्तों ये एक जेन्युइन प्रॉब्लम है और बहुत सारे पेरेंट्स इसको लेके कंसर्न हैं और इसका प्रिवेंशन चाहते हैं। तो हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद नूर आलम खान। मैं welcome करता हूं आपका अपने चैनल Healthy Child पर। और दोस्तों आज मैं इसी टॉपिक को लेके आया हूं और आपको ये जो बीमारी है वो क्यों होती है और इसका प्रिवेंशन क्या है, कैसे इसको हम बचाते हैं और अगर हो गया तो इसका ट्रीटमेंट क्या है, ये सब डिस्कस करूंगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही काम की वीडियोस देखने के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों ये जो सर का फ्लैट होना है यानी कि deformational Plagiocephaly, ये जनरली देखा जाता है चार महीने के जो बच्चे होते हैं सबसे ज़्यादा उसमें देखा जाता है। इक्कीस परसेंट तक फोर मंथ तक की एज में पाया जाता है। तो इसका रीज़न क्या है ये आप समझ लेंगे तो आप इसको बचा भी पाएंगे। दोस्तों होता ये है कि बच्चा जब छोटा होता है तो अपने हेड का कंट्रोल नहीं कर पाता, जिधर भी आप उसका सर घुमा देंगे वो घुमा रहेगा, वो उसी साइड से वो लेटा रहेगा। अब क्या है कि जो ये हेड है इसकी जो बोन है बहुत सॉफ्ट होती है। दूसरा ये कि जो सर की जो ग्रोथ होती है वो बहुत तेज़ होती है स्टार्टिंग में। अब बच्चा अगर लगातार एक तरफ से सपोज करिए कि इस साइड से बच्चा अगर लेट रहा है, सो रहा है, अब क्या होता है कि जो दबा हुआ पार्ट है एक तो वहाँ पे ग्रोथ कम हो जाती है, बाकी जो लेटरल पार्ट है वो ग्रो कर जाते हैं। दूसरा ये होता है कि वो जो सॉफ्ट पार्ट है वो सॉफ्ट होने की वजह से वो प्रेस हो जाता है और इस तरह से बच्चे का सर टेढ़ा दिखने लगता है। फिर जैसे जैसे बच्चा ग्रो होता है, डेवलप करता है, उसका जो माइलस्टोन है वो अचीव होते हैं, बच्चे का हेड कंट्रोल आने के बाद बच्चा अपने हेड को खुद से ऐसे मूव करने लगता है और जो फिक्स पोजीशन है वो अब नहीं रहती, तो ये जो प्रॉब्लम है वो कम होती जाती है और कुछ हद तक बिल्कुल ठीक हो जाती है। लेकिन अगर बहुत सीवियर है तो वो फिर ठीक नहीं होता है, कुछ ना कुछ टेढ़ापन रह जाता है। तो उसको कैसे बचाएं ये मैं आगे डिस्कस करूंगा। पहले हम ये जानते हैं कि ये क्यों होता है और क्या-क्या वजह हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो फिक्स पोजीशन होती है उसकी वजह से ये हो सकता है, सो स्लीपिंग पोजीशन है। अब जो भी ऐसे फैक्टर हैं जो कि बच्चे की जो स्लीपिंग पोजीशन को फिक्स रखते हैं वो सब ये डिफॉर्मिटी कर सकते हैं, बच्चे के सर को टेढ़ा कर सकते हैं। सबसे पहले बच्चा अगर आपका प्री मेच्योर है तो प्री मेच्योर बेबी का जो डेवलपमेंट है वो भी स्लो होता है, देर से हेड कंट्रोल आता है और उसके नेक की जो टोन होती है, मतलब नेक उसकी बिल्कुल ढीली पड़ी होती है।
और अगर पेरेंट ने ध्यान नहीं दिया, उसके हेड की पोजीशन को नहीं चेंज किया, तो प्रीटर्म बेबी में बहुत ज़्यादा कॉमन है। कुछ चीज़ें जो हम कंट्रोल नहीं कर सकते, जैसे कि बच्चा माँ के पेट में अगर ट्विंस हैं, अब ट्विंस हैं, दोनों बच्चे एक दूसरे से बिल्कुल सट के पड़े हुए हैं और सर एक दूसरे से सट रहा है, प्रेस हो रहा है, तो जिस तरफ यूटेरस है उस तरफ सर गोल हो जाता है, जिस तरफ बच्चे का सर आपस में टकरा रहा है उस तरफ दोनों का फ्लैट हो जाता है। और एक वजह यह है कि माँ के पेट में पानी की कमी होती है, उससे भी बच्चे का सर टेढ़ा हो जाता है। इसके अलावा बच्चे को कोई डेवलपमेंटल डिले हो गया है किसी वजह से, सीपी हो गया या और भी कोई उसको बीमारी है जिसकी वजह से बच्चे को छः महीने या साल भर से ज़्यादा उसका हेड कंट्रोल नहीं आ पाया अभी तक, तो उसमें भी कॉमन है। उसके बाद ये उनमें भी कॉमन है जो बॉटल फीडिंग पे बिल्कुल डिपेंड है पूरी तरह से। उनमें इसलिए होता है कि अक्सर बच्चों को सीधे मुँह करके बॉटल फीडिंग कराई जाती है, वो सीधा सोते हैं और फीडिंग वैसे ही करते हैं, हेड पोजीशन चेंज उनकी नहीं होती है। लेकिन ब्रेस्ट फीडिंग वालों में कम इसलिए होता है कि कभी मदर इधर बच्चे को सर रख के फीड कराती है, कभी इधर फीड कराती है, कभी इधर लिटाती है, कभी इस तरफ से लिटाती है, तो बच्चे की जो पोजीशन है सर की वो चेंज होती रहती है। इसीलिए जो ब्रेस्ट फीडिंग वाले बच्चों में कम पाया जाता है और बॉटल फीडिंग वाले बच्चों में ये ज़्यादा पाया जाता है। और एक वजह यह है कि बच्चे को हमेशा पीठ के बल लिटा के रखना, बच्चे को सीधा लिटा के रखना। बच्चे को आपको कम से कम दिन में तीन बार से ज़्यादा टमी टाइम देना है, मतलब बच्चे को जो को आप पेट के बल लिटाना है, बच्चा जब जगा हुआ हो तब और आप सामने हो तब, तो इसे हम टमी टाइम बोलते हैं। बच्चे को पेट के बल लिटाते हैं और बच्चे को सुपरविज़न में रखते हैं। टमी टाइम पे वैसे तो बहुत सारी नेट पे वीडियो अवेलेबल हैं, अगर आपको स्पेशल वीडियो चाहिए टमी टाइम पे तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं इस पर एक वीडियो बना लूँगा और आपको इसको डिटेल में एक्सप्लेन कर दूँगा। फिलहाल के लिए ये समझ लीजिए कि बच्चे को कम से कम तीन बार से ज़्यादा टमी टाइम अगर आप नहीं दे रहे हैं तो भी रिस्क है ये deformational Plagiocephaly यानी कि सर के टेढ़े होने का। फिर आता है सबसे जो कॉमन वजह है वो है बच्चे का सर एक तरफ से करके लिटा के रखना और पोजीशन चेंज ना करना, जो कि हमारी अपनी गलती की वजह से होता है। तो हमारी अपनी गलती ये होती है कि हम बच्चे का पोजीशन एक तरफ करके रखते हैं, उसके सर की पोजीशन को चेंज नहीं करते और जिसकी वजह से बच्चे का एक तरफ सर दब जाता है। तो अब सवाल ये उठता है कि इसको हम रोकें कैसे? जैसे कि इसका जो रीज़न है वो इतना सिंपल है, तो इसका जो प्रिवेंशन है वो भी बहुत सिंपल है। आप अपने बच्चे की हेड की पोजीशन को चेंज करते रहिए, हेड की पोजीशन को बदलते रहिए, कभी आप इस तरफ से सर करके लिटाइए, कभी इधर से लिटाइए, कभी सीधा लिटाइए। और ये आपको कई सारी चीज़ें आपको हेल्प कर सकती हैं, जैसे कि जो एक गोल वाली पिलो होती है जिसमें बीच में गड्ढा होता है वो आप यूज़ कर सकते हैं, या जो एक राउंडेड लंबी पिलो होती हैं उनको आप यूज़ कर सकते हैं। जब आप साइड से लिटाइए तो उससे बच्चे को सपोर्ट कर सकते हैं दोनों साइड से। इसके अलावा कुछ लोग जो पिलो यूज़ करते हैं उसमें राई के दाने या उसमें बाजरे के दाने, इस तरह की चीज़ें यूज़ करते हैं।
अब ये चीज़ सिंपल तो है, बट इसमें एक प्रॉब्लम आती है, पेरेंट्स अक्सर उसकी कंप्लेन करते हैं। वो प्रॉब्लम ये होती है कि वैसे तो आपका बच्चा दिखने में मासूम सा लगता है कि उसे कुछ नहीं समझ में आ रहा है, कुछ नहीं, लेकिन बच्चा बहुत इंटेलिजेंट होता है और वो पूरे घर को पहचानता है, जिस रूम में होता है उसको पहचानता है। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं कि वो जो जिस वॉल की तरफ वो सर करके सोते हैं उस वॉल को पहचान जाते हैं, उसकी चीज़ों को पहचान जाते हैं और वो उधर ही मुँह करके जब लेटते हैं तो कंफर्टेबल होते हैं। मतलब उस तरफ जब सर करते हैं बच्चे तो फिर उनको फैमिलियर लगता है और वो कंफर्टेबल होते हैं और सोते हैं। जैसे आप दूसरी तरफ सर करके लिटाएंगे बच्चा नहीं सोएगा, क्राई करता रहेगा। तो इस चीज़ को ओवरकम कैसे करना है, अगर सपोज़ करिए आपका बच्चा इस दीवार की तरफ, इस साइड की तरफ मुँह करके लेटने में वो कंफर्टेबल होता है, तो आप ये करिए कि एक दिन तो बच्चा जैसे लेटता है वैसे लेटाइए, अगले दिन क्या करिए, जिधर पैर करते हैं उधर सर कर दिए और जिधर सर करते हैं उधर पैर कर दिए और बच्चे की पोजीशन चेंज कर दी। उससे क्या होगा कि बच्चे की पोजीशन तो चेंज हो जाएगी, राइट का लेफ्ट हो जाएगा, बट बच्चे के जो आइज़ के सामने जो व्यू होगा वो वही सेम व्यू होगा। फिर नेक्स्ट डे उसे दूसरी तरफ कर दिए। ऐसे करते डेली अल्टरनेट चेंज करते रहिए। इससे बच्चे का जो पोजीशन है वो चेंज होती रहेगी और बच्चा जो आसानी से सो भी जाएगा, क्योंकि वो जो वॉल दिख रही है वो उसके लिए कंफर्टेबल है, उसके लिए फैमिलियर है। और अगर पोजीशनल प्रेफरेंस चेंज हो गई है तो आप ये करिए कि जिस तरफ बच्चा सर करके नहीं सोता है, कोशिश करिए कि बच्चे को फीड कराते टाइम उसी तरफ से सर करके लेटाइए उसको। और फीड के टाइम पे अगर उसकी आदत पड़ गई तो सोने के टाइम भी बच्चा उधर सर करके सो जाएगा, धीरे धीरे करके उसकी आदत बन जाएगी। इसके बाद आपको एक काम ये करना है कि बच्चे का टमी टाइम दिए, बच्चे को कोशिश ये करिए जिस टाइम बच्चा खेल रहा हो, बच्चा जग रहा हो, एक्टिव हो, फीडिंग लिए हुए उसको 15 से 20 मिनट हो गया हो, बच्चे को पेट के बल लिटा दिए और बच्चे को खेलने दीजिए। अगर बहुत छोटा बच्चा है आपका तो फिर आप अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन जैसे ही बच्चा थोड़ा सा बड़ा होने लगा आप उसको टमी टाइम देना स्टार्ट करिए। उससे बच्चे का डेवलपमेंट भी होता है, बच्चा हाथ पे चलाता है, सराउंडिंग को देखता है, हेड को घुमाता है, तो उसका जो डेवलपमेंट होता है वो भी अच्छा होता है। बच्चे का जो गैस की प्रॉब्लम होती है वो भी कम होती है। और साथ में बच्चों को जो इस तरह की परेशानी है, यानी कि सर का टेढ़ा होना, डिफॉर्मेशन, Plagiocephaly, ये सब भी कम हो जाता है। और बच्चों को हर वक्त मत लेटा रहने दें, जैसे ही आपके पास टाइम फ्री हो बच्चों को गोद में उठा लें, उसको खिलाएं, उसको हाथ में लेके उसको टहलाएं। थोड़ा सा बच्चे को जो बेड से दूर रखेंगे तो ये प्रॉब्लम कम होगी। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की, यानी अगर किसी को हो गया है तो क्या करना है। तो जैसे ही फर्स्ट डे आप नोटिस करें कि बच्चे का सर टेढ़ा हो रहा है, उसी दिन से आपको ये RPPT यानी कि रिपोजिशनल थेरेपी जिसका हम बोलते हैं वो आपको करना है। मतलब कि आपको बच्चे की हेड की पोजीशन है उसको बदलते रहना है और जो टमी टाइम है उसको बढ़ा देना है। इसके अलावा बच्चे को जो भी मैंने अभी आपको प्रिवेंशन में बताया वो सब आपको शुरू कर देना है। अब स्टार्टिंग में क्या होता है, जो माइल्ड और मॉडरेट वाला है, ये मैं अभी आपको बताऊंगा कि माइल्ड और मॉडरेट क्या होता है। तो माइल्ड और मॉडरेट वाले होते हैं वो तो ठीक हो जाएंगे प्रिवेंशन से ही। आप जैसी प्रिवेंशन आपने स्टार्ट किया, आपने मेजर जो लेना स्टार्ट किया, आपने जो सावधानी बरतना स्टार्ट की, वो ठीक हो जाएगा। लेकिन जो सीवियर वाला होता है उसके लिए थोड़ा सा आपको ज़्यादा एफर्ट करना पड़ेगा और उसके लिए हो सकता है कि आपको आगे भी जाना पड़े Helmet Therapy तक।
अब आप कैसे पहचानेंगे कि ये नॉर्मल ठीक होने वाला है या ये ठीक होने वाला नहीं है? तो आपको बच्चे को सर को ऊपर से देखना है। आप जो ऊपर से देखे होंगे तो बच्चे का जो सर अगर है, अगर उसका सर का सिर्फ आगे का हिस्सा उसका बिल्कुल गोल है और खाली पीछे या साइड में कहीं प्रेस है, अगर आगे का हिस्सा बिल्कुल गोल है, नॉर्मल है, तो फिर आप ये मान के चलिए कि आपके बच्चे की जो प्रॉब्लम है वो अपने आप ठीक हो जाएगी। बस आपको RPPT करते रहना है, यानी कि रिपोजिशन थेरेपी उसको करते रहना है, फिजियोथेरेपी देते रहना है। लेकिन अगर आपका सर आगे से देखने पे गोल नहीं है, बल्कि आगे से भी टेढ़ा हो रहा है और कान की जो पोजीशन है वो आगे पीछे हो गई है, तो फिर आपको अलर्ट होने की ज़रूरत है और आपको प्रिवेंशन तो लेना ही है और तुरंत आपको अपने डॉक्टर से भी मिलना है, क्योंकि ये कुछ हद तक तो ठीक होगा, 2 से 3 साल में आते आते जितना टेढ़ा दिख रहा है उतना टेढ़ा नहीं रहेगा, कम हो जाएगा। लेकिन एग्जैक्ट पूरा नॉर्मल होगा या नहीं होगा ये नहीं कह सकते। उस टाइम देख के ये थोड़ा सा मुश्किल होता है इतना ज़्यादा रिकवर करना। फिर उसके लिए हम Helmet Therapy यूज़ करते हैं। एक हेलमेट होता है जो कि बच्चे के हेड के साइज़ के अकॉर्डिंग होता है और वो क्या करता है कि जो बच्चे के जिस तरफ दबा हुआ है उस तरफ उसको टाइम देता है उसको रिमॉडल होने का। लेकिन Helmet Therapy के साथ प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि Helmet Therapy पहली चीज़ तो ये कि बहुत कम पीडियाट्रिशियन रिकमेंड करते हैं Helmet Therapy, ईजिली अवेलेबल नहीं है। आप हेलमेट लेने जाओगे तो आपको बहुत मुश्किल से कहीं मिल पाएगा और मिलेगा भी तो साइज़ की प्रॉब्लम आएगी, कॉस्ट की प्रॉब्लम आएगी, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो Helmet Therapy बहुत ही लास्ट का रिजॉर्ट है, अल्टीमेट रिजॉर्ट है, जब हम कुछ नहीं बचता जब तब हम करते हैं। लेकिन जो प्रिवेंशन है और अगर आपने रिपोजिशन करना स्टार्ट कर दिया बच्चों को अर्ली, तो ये प्रॉब्लम काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। बहुत सारी वीडियोस मैंने देखी जिसमें कि ऐसे सर दबाओ वैसे सर दबाओ। दोस्तों ये सब कुछ नहीं करना है। बच्चे का सर बहुत नाजुक होता है, आपके उल्टे पुल्टे हाथ से अगर आपने दबा दिया ज़्यादा ज़ोर से तो बच्चे को और कॉम्प्लिकेशन हो सक-, हो सकता है और दिक्कत हो सकती है बच्चे को। पेरेंट्स अक्सर ये क्वेश्चन करते हैं कि ये जो प्रॉब्लम है वो ठीक कब तक हो जाएगी। तो अगर आपके बच्चे का माइल्ड है या मॉडरेट है, मतलब हल्का फुल्का सा अगर है, तो आप ये मान के चलिए कि बच्चे का साल भर से ठीक होना स्टार्ट हो जाएगा और 2 से 3 साल में बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन सीवियर है तो जैसा मैंने अभी बताया टाइम लग सकता है या हो सकता है कि थोड़ा सा रह जाए। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का और ध्यान देना है कि जो सर टेढ़ा होने की वजह होती है उसकी एक वजह और होती है, वो होती है हड्डियों का जुड़ जाना, सर की जो हड्डियाँ होती हैं उसका फ्यूज़ कर जाना। अगर ये कंडीशन है तो फिर आपको ये सब कुछ नहीं करना है, आपको तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाना है। अब आप पहचानेंगे कैसे कि हड्डियाँ जुड़ी हैं या खुली हैं? आप जब बच्चे के सर के ऊपर हाथ रखेंगे इस तरह से, तो अगर आपको बीच में एक गड्ढा सा मिल रहा है, बीच में गैप मिल रहा है, तो मतलब ये जो टेढ़ापन है वो स्लीपिंग पोजीशन या किसी और वजह से है। लेकिन अगर आप वहाँ पर जब आप हाथ रखते हैं तो आपको बिल्कुल रिजिड और एक, एक धारदार हड्डी मिलती है जुड़ी हुई भी, जो कोई गैप नहीं मिलता है, तो ये हो सकता है कि बच्चे की हड्डियाँ जुड़ गई हों, जिसको हम Craniosynostosis बोलते हैं, और ये एक अर्जेंसी है। आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिलना है और उसकी जो हड्डियां हैं उसको सेपरेट करवानी है, अदरवाइज बच्चे का जो ब्रेन है वो उसमें ग्रो ही नहीं कर पाएगा। जब जगह ही नहीं है, सारी हड्डियां फ्यूज़ की हुई हैं, चैम्बर इतना बड़ा होकर रह गया है, तो ब्रेन कहाँ ग्रो कर पाएगा? ब्रेन उसको धक्का दे के तो ग्रो नहीं कर जाएगा। तो इसलिए आपको अर्जेंट अपने डॉक्टर को दिखाना है। अब जाते जाते लास्ट बात मैं और आप सभी पेरेंट्स से शेयर करना चाहता हूँ कि जो Helmet Therapy है इसको ठीक होने के लिए वो बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, खर्चीली है, मुश्किल है, ईजिली अवेलेबल नहीं है, ना ही हर पीडियाट्रिशियन रिकमेंड करता है। तो आप इसको बिगड़ने मत दीजिए, आप डे वन से ही अपने बच्चे का जो हेड की पोजीशन है वो चेंज करते रहिए। उसको जो है जो इन सब चीज़ों का आप जो मैंने फैक्टर बताए हैं उन सब का ध्यान रखिए ताकि इसकी नौबत ही ना आए और आपके बच्चे का जो हेड शेप है वो नॉर्मल रहे। दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिएगा और हमारा चैनल ऐसे देखते रहिए, तो अपना प्यार ऐसे बनाए रखिए। Thank you, good bye.